Hello guys, welcome back to my channel. आज जो है हम cost accounting का जो फर्स्ट चैप्टर कर रहे थे उसका नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि है similarities between financial accounting system and cost accounting system. ये जो टॉपिक्स अब मैं आगे कराऊंगी थ्री टॉपिक्स हैं। ये थ्री टॉपिक्स मैं आपको बुक में से ही करा रही हूँ क्योंकि बुक में सही दे रखा है, बिल्कुल नोट्स की फॉर्म में ही दे रखा है, तो मैं वहीं से ही करा रही हूँ ये टॉपिक। और जो पहले जितना भी मैंने टॉपिक कराया है उसके जो नोट्स हैं उसकी पीडीएफ की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। और जितने भी पार्ट्स हैं वीडियोस के उसकी playlist की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला topic, similarities between financial accounting system and cost accounting system. क्या सिमिलैरिटीज़ हैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग सिस्टम और cost accounting system में? अब ये दोनों अकाउंटिंग का जो बेस है वो क्या है? बिल्स हैं, इनवॉइसेस हैं, रिसिप्ट इशूड हैं, etcetera are the same in both the system. दोनों ही सिस्टम, चाहे हमारा फाइनेंशियल अकाउंटिंग सिस्टम है चाहे हमारा cost accounting system है, इन दोनों सिस्टम का जो बेस है वो इन्हीं से ही है। बिल्स हैं, इनवॉइस हैं, रिसिप्ट्स इशूड कितनी हुई हैं, कितने आपकी पेमेंट है, ये सारा कुछ सेम ही है। ठीक है। Accounting is done on the principle of double entry system in both the systems. अब जो हमारे दोनों अकाउंटिंग सिस्टम है, चाहे फाइनेंशियल अकाउंटिंग सिस्टम बोलो या cost accounting system, ये दोनों जो सिस्टम है ये दोनों ही डबल एंट्री सिस्टम के प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं। ठीक है। नेक्स्ट है, both the system disclose profit loss of the business. दोनों ही सिस्टम प्रॉफिट और लॉस भी शो करते हैं बिजनेस का। नेक्स्ट है, both the systems account for material, labour and expenses. दोनों सिस्टम में जो अकाउंट बनाए जाते हैं मटेरियल, लेबर और एक्सपेंसेस, ये तीनों शो किए जाते हैं दोनों के अकाउंट्स में। नेक्स्ट है, cost accounting is supplementary to financial accounting. Cost accounting एक तरीके से सप्लीमेंट का काम करता है फाइनेंशियल अकाउंटिंग के। अगर फाइनेंशियल अकाउंटिंग हमने बना ली, प्रॉफिट एंड लॉस निकाल लिया, तो जो cost accounting है वो ये बताता है कि ये जो प्रॉफिट एंड लॉस आया है ये किस किस डिपार्टमेंट से आया है, किस किस कौन कौन से ओवरहेड आए हैं, सारा कुछ cost accounting बता देता है। तो वो एक तरीके से सप्लीमेंट्री की तरह काम करता है फाइनेंशियल अकाउंटिंग के। नेक्स्ट है, the results of both the systems are reconciled with each other and the errors rectified. अब इसमें क्या होता है, जब हम जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं वो अपनी फाइनेंशियल अकाउंटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग जितने भी उनके फाइनेंशियल अकाउंट्स होते हैं वो प्रिपेयर कर लेती हैं, फिर कॉस्टिंग अकाउंट्स प्रिपेयर कर लेती हैं जो कॉस्ट शीट वगैरह होती है, वो जब दोनों प्रिपेयर हो जाते हैं अकाउंट्स तो उसके बाद समटाइम्स कुछ ऐसी ट्रांसैक्शंस होती हैं जो कि आपकी फाइनेंशियल अकाउंटिंग सिस्टम में तो है लेकिन cost accounting system में नहीं होती। तो जब दोनों में थोड़ा डिफरेंस आ जाता है तो उस टाइम पर रिकनसाइल किया जाता है दोनों के अकाउंट्स को। तो इनके जो रिजल्ट्स होते हैं वो दोनों के अकाउंट्स के जो रिजल्ट्स हैं उनको रिकनसाइल्ड किया जाता है और जितने एरर्स हैं उनको रेक्टिफाई किया जाता है। Both the systems help in formulating management policies. दोनों ही सिस्टम हेल्प करते हैं मैनेजमेंट को कि वो अपनी जो पॉलिसीज़ हैं उनको फॉर्मुलेट कर सकें। Comparison of past performances can be made with the present performances with the help of both the system together. इसमें क्या होता है कि पास्ट और प्रेजेंट जो भी परफॉर्मेंस है उनका कंपैरिजन हो जाता है, दोनों सिस्टम को भी हम कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। दोनों सिस्टम में यही होता है। कॉस्ट सिस्टम के अंदर भी जो कॉस्ट के पुराने वाले प्रीवियस जो परफॉर्मेंसेज हैं उनको देखा जाता है, और अगर फाइनेंशियल अकाउंटिंग सिस्टम की बात कहें तो इसमें भी यही होता है, पहले पास्ट परफॉर्मेंस वगैरह देखी जाती है और उनको कंपेयर कर लेते हैं, ठीक है। अब हमारे पास आता है नेक्स्ट टॉपिक जो कि है difference between costing accounting system and financial accounting system. Basis of difference, सबसे पहला डिफरेंस है नीड ऑफ अकाउंट्स। क्यों ज़रूरत पड़ती है cost accounting की या फाइनेंशियल अकाउंटिंग की? ये जो cost accounting है kept by business engaged either in manufacturing or in rendering services where the cost per unit is to be ascertained. Cost account की ज़रूरत तब पड़ती है जब जो बिजनेस है या तो वो काम कर रहा है एज अ मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है, वो सारा जो है प्रोडक्शन का काम कर रहा है, और या फिर वो जो बिजनेस है वो सर्विसेज रेंडर कर रहा है, तो उस टाइम पर कॉस्ट अकाउंट की ज़रूरत पड़ती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर कॉस्ट पर यूनिट वगैरह निकालने की ज़रूरत पड़ती है, और अगर कहीं पर भी कॉस्ट पर यूनिट निकालने की ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पर cost accounting system की रिक्वायरमेंट है। अब फाइनेंशियल अकाउंटिंग सिस्टम की कब रिक्वायरमेंट है? Kept by all types of business houses, big और small, whether engaged in trading, manufacturing और नॉन प्रॉफिट मेकिंग एसोसिएशंस। यहाँ पर चाहे बिजनेस हाउसेस जो हैं सारे टाइप के बिजनेस हाउसेस के ऊपर यहाँ पर फाइनेंशियल अकाउंटिंग की ज़रूरत है, चाहे वो छोटा बिजनेस है, चाहे वो बड़ा बिजनेस है, चाहे वो ट्रेडिंग का बिजनेस है, चाहे मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है, कोई नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, कोई गवर्नमेंट का बिजनेस है, किसी भी तरह का कोई भी बिजनेस है, तो वहाँ पर सबसे पहला जो नीड होती है वो फाइनेंशियल अकाउंटिंग की होती ही होती है। यानी इसकी जो नीड है वो हर टाइप ऑफ बिजनेस हाउसेस के लिए इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट है रिकॉर्ड ऑफ एक्सपेंसेस। अब ये जो एक्सपेंसेस रिकॉर्ड करने का क्या मेथड रखता है इसमें, maintain full and detailed records pertaining to the To all the three elements of cost, materials, labour and expenses. जितने भी रिकॉर्ड्स होते हैं मटेरियल के रिगार्डिंग, लेबर के रिगार्डिंग या एक्सपेंसेस के रिगार्डिंग, उनका फुल और डिटेल रिकॉर्ड रखना अगर ज़रूरी है तो उस टाइम पर cost accounting को फॉलो किया जाता है। उस, उसमें जितने भी एक्सपेंसेस हैं उनको रिकॉर्ड किया जाता है इन अ डिटेल्ड मैनर, ठीक है। वहाँ पे टोटल कॉस्ट भी बताई जाती है और कॉस्ट पर यूनिट भी बताई जाती है, और अगर कोई ओवरहेड्स हैं, कोई फालतू का कोई खर्चा है तो उन खर्चों को भी कम किया जाता है। नेक्स्ट है कि अगर हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात कहें तो यहाँ पर हर तरीके के एक्सपेंस को रिकॉर्ड किया जाता है एंड इनकम्स को रिकॉर्ड किया जाता है and also item of profit appropriation. Profit appropriation के आइटम्स को भी यहाँ पर इंक्लूड किया जाता है। However, they do not keep detailed records of element of cost. जो एलिमेंट्स हैं कॉस्ट के आपके मटेरियल, लेबर और एक्सपेंसेस, इनको डिटेल्ड नहीं किया जाता रिकॉर्ड, बट एक स्मॉल मैनर में ही किया जाता है, ब्रीफ मैनर में जिसको बोलते हैं। अगर डिटेल्ड की बात कहें तो वो cost accounting में ही की जाती है। अब एलिमेंट ऑफ कॉस्ट, यहाँ पे तीन ही एलिमेंट ऑफ कॉस्ट होते हैं हमेशा, ध्यान रखना, मटेरियल्स, लेबर एंड एक्सपेंसेस, ठीक है। नेक्स्ट है अवेलेबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन। ये जो है डाटा प्रोवाइड करता है, provide data and reports to management. Management को डाटा प्रोवाइड करता है, रिपोर्ट्स प्रोवाइड करता है। क्यों प्रोवाइड करता है ये जानने के लिए कि कितनी कॉस्ट आई है और उस कॉस्ट के हिसाब से उनको किस तरह से प्लानिंग करनी है, कंट्रोल किस तरह से कर सकते हैं कॉस्ट, अगर ज़्यादा फालतू कॉस्ट है, ठीक है, एंड डिसीजन मेकिंग, और उन्हीं के जो रिपोर्ट्स और डाटा वो लोग प्रोवाइड करते हैं मैनेजमेंट को, cost accounting जो एक तरीके से प्रोवाइड करता है, तो उसकी मदद से जो मैनेजमेंट है वो कॉस्ट भी जान सकती है, डिसीजन मेकिंग भी कर सकती है, कंट्रोल भी कर सकती है उन कॉस्ट को और प्लानिंग भी कर सकती है। तो cost accounting एक डिटेल्ड मैनर में सारी डाटा और रिपोर्ट्स बताता है। उसके बाद अगर हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात कहें तो जो ये है ये जनरल इन्फॉर्मेशन देती है मैनेजमेंट को एंड आउटसाइड पार्टीज़ को, आउटसाइड पार्टीज़ को और जो मैनेजमेंट है उनको एक नॉर्मल जर्नल सी इन्फॉर्मेशन देती है, किसकी फॉर्म में, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट की फॉर्म में, कि बिजनेस की क्या पोजीशन है इस टाइम पर, एट ऑन डेट, उस डेट पर कितनी है, ठीक है। नेक्स्ट है ascertainment of cost. Ascertain the cost of each product, job और order, then show profit and loss made on each. इसमें क्या होता है cost accounting में जितने भी प्रोडक्ट हैं या जितनी जॉब्स हैं या जितने ऑर्डर मिलते हैं, बैच अकाउंटिंग वगैरह देखते हैं तो, तो उसमें क्या होता है कि हर एक प्रोडक्ट की कॉस्ट को निकाला जाता है और उस हिसाब से ही प्रॉफिट एंड लॉस बताया जाता है हर एक प्रोडक्ट का, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो है प्रॉफिट एंड लॉस जो है पूरी एक साथ कंपनी का बता देते हैं, ऑर्गेनाइजेशन का बता देते हैं, लेकिन किसी भी इंडिविजुअली जॉब का या इंडिविजुअल प्रोडक्ट का नहीं बताता, ठीक है। नेक्स्ट है पीरियड ऑफ इंफॉर्मेशन।
अब यहाँ पर पीरियड कितना होता है इन्फॉर्मेशन देने का। अब इसमें जो है आपका जिस तब जब भी मैनेजमेंट को लगता है कि हमें लेना चाहिए इन्फॉर्मेशन, जैसे अगर वीकली लगता है या डेली जो है सारी की सारी इन्फॉर्मेशन वो डेली भी लेते हैं डेली, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो डेली वेजेस भी पे करती हैं, तो डेली वेजेस की जो इन्फॉर्मेशन होती है वो भी मैनेजमेंट ले सकती है, वीकली भी ले सकती है, मंथली भी ले सकती है और क्वार्टरली भी ले सकती है। जब भी ज़रूरत पड़ती है, जिस हिसाब से ज़रूरत पड़ती है उस हिसाब से इन्फॉर्मेशन ली जा सकती है। लेकिन फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात कहें तो जब पूरा का पूरा ईयर एंड हो जाएगा उसके बाद ही इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं, ठीक है। आप बीच में इन्फॉर्मेशन नहीं ले सकते, डेली इन्फॉर्मेशन नहीं ले सकते हैं, वीकली इन्फॉर्मेशन नहीं ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये जो नेट रिजल्ट जब प्रोवाइड कराती है तो वो हमेशा at the end of the financial year he provide कराती है। नेक्स्ट है एस्टिमेट्स वर्सेस एक्चुअल। अब यहाँ पर क्या होता है कि अगर हमें कॉस्ट को कैलकुलेट करना होता है तो जो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस उसके अंदर होते हैं तो उन वो जो एक्सपेंसेस होते हैं उनको एक एस्टिमेशन लेकर चलती है cost accounting. अब यहाँ पर अगर फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात कहें, show historical cost, they include expenses having actually been incurred in the financial year. अब जो cost accounting है वो तो एस्टिमेट लेकर चलती है, लेकिन फाइनेंशियल अकाउंटिंग कभी भी एस्टिमेट लेकर नहीं चलती है। वो हिस्टोरिकल कॉस्ट, हिस्टोरिकल कॉन्सेप्ट को फॉलो करती है कि जब खर्चा होगा तभी उसको इंक्लूड किया जाएगा फाइनेंशियल ईयर के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है focus area. Greater control is exercised on materials and stores, labor and overhead cost by budgetary control and standard costing. No emphasis is given to cash in hand and bank transactions. अब इनका जो फोकस एरिया है वो कहाँ है? cost accounting का जो फोकस एरिया है वो जो है वो है आपका जो सेल्स है, जो आपके मटेरियल का है खर्चा, स्टोर का खर्चा है, या आपके लेबर का खर्चा है, या ओवरहेड का खर्चा है, उन पर ही इनका मेन फोकस रहता है और उनको कंट्रोल करने का मेन फोकस रहता है। इनको कंट्रोल करने के लिए वो बजटरी कंट्रोल और स्टैंडर्ड कॉस्टिंग की टेक्निक का यूज़ करती हैं, लेकिन ये जो है किसी भी तरह से फोकस नहीं डालती कि उनके पास कितना कैश इन हैंड है और कितनी बैंक की ट्रांसैक्शंस हैं। लेकिन अगर हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात कहें तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा एम्फेसिस डाले जाते हैं कैश और फाइनेंशियल पोजीशन को चेक करने में। ये जो है किसी भी तरह से जुड़ी नहीं होती हैं, अटैच नहीं होती हैं, ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देती हैं कंट्रोल पर, जो कंट्रोल करती हैं ले, मटेरियल, लेबर और ओवरहेड्स को cost accounting करती है, लेकिन फाइनेंशियल अकाउंटिंग कंट्रोल पर इतना ज़्यादा फोकस नहीं करती। वो ये देखती है कि उनके पास कैश इन हैंड कितना है और बैंक ट्रांसैक्शंस किस तरह से है, ठीक है।
नेक्स्ट है calculation of tender price. Tender price की कैलकुलेशन। अब यहाँ पर cost accounting में तो टेंडर प्राइस की कैलकुलेशन आसानी से की जा सकती है, पहले से ही अगर टेंडर प्राइस फिक्स कर लेते हैं तो उससे क्या होता है, सेलिंग प्राइस फिक्स करना आसान हो जाता है। लेकिन अगर हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात कहें तो कोई भी करेक्ट टेंडर प्राइस यहाँ पर कोट नहीं किया जाता और इस तरह से मतलब एक तरीके से टेंडर प्राइस नहीं लेते वो लोग, लेकिन cost accounting लेता है। कंपैरिजन ऑफ कॉस्ट, अगर कॉस्ट की कंपैरिजन की बात कहें तो ये जो है the production cost of a period can be compared with the previous corresponding period and the difference analysed. इसमें क्या होता है कि जो पीरियड है प्रोडक्शन की जो कॉस्ट है उसको कंपेयर कर सकते हैं प्रीवियस पीरियड से, तो डिफरेंस वहाँ पर एनालाइज किया जा सकता है। लेकिन ये जो कंपैरिजन होता है इंडिविजुअल प्रोडक्शन का, वो कंपैरिजन फाइनेंशियल अकाउंटिंग में नहीं दिखता। ठीक है, नेक्स्ट है relative efficiency. Provide information on the relative efficiencies of plant, machinery and labour and departments. यहाँ पर जो cost accounting है वो ये भी इंफॉर्मेशन देता है उनकी प्लांट्स की या मशीनरी या लेबर और डिपार्टमेंट्स जो भी हैं उनकी एफिशिएंसी की भी इंफॉर्मेशन देता है। लेकिन ये जो है अगर हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात कहें तो जो वर्कमैन है और जो उनके प्लांट्स हैं उनकी जो रिलेटिव एफिशिएंसी है उनको जज नहीं किया जाता। वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक, यहाँ पर वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक कैसा होता है, cost accounting में कॉस्ट पर ही वैल्यू की जाती है स्टॉक की, लेकिन अगर हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात कहें तो कॉस्ट प्राइस या मार्केट प्राइस जो भी लोअर प्राइस होगा उसके ऊपर ही उस स्टॉक की वैल्यूएशन की जाती है। नेक्स्ट है इंटरनल वर्सेस एक्सटर्नल। ये जो अकाउंट्स हैं ये अकाउंट्स इंटरनल ट्रांजैक्शंस को भी रिकॉर्ड करते हैं and do not form the basis of receipts and payment to outside parties. ये जो है एक्सटर्नल ट्रांजैक्शंस पर ध्यान नहीं देते हैं। ठीक है, एक्सटर्नल पार्टीज आउटसाइड पार्टीज के लिए नहीं बनाए जाते हैं cost accounts. लेकिन अगर हम फाइनेंशियल अकाउंट की बात कहें तो ये जो है एक्सटर्नल ट्रांजैक्शंस को भी ध्यान देते हैं एंड सारी की सारी रिसिप्ट्स और पेमेंट्स होती हैं, सारी क्रेडिट ट्रांजैक्शंस, वो सब कुछ ये लोग रिकॉर्ड करते हैं। अगर लीगल कॉम्प्लियंस की बात कहें तो लीगल कॉम्प्लियंस में जो cost accounting है उसको कुछ इंडस्ट्रीज़ के लिए मैंडेटरी रखा गया है, बाकी ये जो है वॉलेंट्री है, कोई भी बना सकता है और कोई भी नहीं बना सकता। ठीक है, कुछ ही इंडस्ट्रीज़ के लिए ही इसका ऑब्लिगेशन है। अगर हम फाइनेंशियल अकाउंट की बात कहें तो फाइनेंशियल अकाउंट बनाना बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है, because ये जो है एक इम्पॉर्टेंट अकाउंटिंग है और जिसकी वजह से यहाँ पर जो कंपनीज एक्ट है या इनकम टैक्स एक्ट है, इनकी रिक्वायरमेंट्स भी पूरी होती हैं।
नेक्स्ट है presentation. Chart, graphs, diagrams, statements etcetera are much used in the system for informatory reports to management. यहाँ पर अगर हम cost accountant की बात कहें तो यहाँ पर चार्ट वगैरह या ग्राफ वगैरह बनाए जाते हैं, डायग्राम्स बनाए जाते हैं इंफॉर्मेटरी रिपोर्ट्स को दिखाने के लिए। लेकिन अगर हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात करें तो यहाँ पर किसी भी तरह की प्रेजेंटेशन के लिए चार्ट्स, ग्राफ्स या डायग्राम्स वगैरह नहीं बनाए जाते। अब हमारे पास नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है distinction between management accounting and cost accounting, और ये लास्ट टॉपिक है। अब पहला डिफरेंस इन्होंने दे रखा है ओरिजिन एंड डेवलपमेंट का। ये दोनों सिस्टम्स हैं were evolved and developed under varying conditions, यानी ये दोनों ही जो सिस्टम है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग है या cost accounting system है, ये दोनों ही अलग अलग कंडीशंस में जो है डेवलप हुए हैं। Cost accounting owes its origin to industrial revolution. जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ था उस टाइम पर cost accounting की जो है डेवलपमेंट हुई थी। In fact financial accounting was not in a position to supply adequate information to management in respect of cost of products और services, and therefore cost accounting was developed as an important adjunct to financial accounting. अब इसमें क्या है कि इन्होंने बोला कि जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग है उस टाइम पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के टाइम पर जो है एडिक्वेट इन्फॉर्मेशन नहीं दे पा रहा था, इस पोजीशन में ही नहीं थी वो फाइनेंशियल अकाउंटिंग कि उनको इन्फॉर्मेशन पता चल सके कि कॉस्ट क्या आ रही है प्रोडक्ट की, प्रोडक्ट की पर यूनिट कॉस्ट क्या आ रही है। तो उस केस में जो cost accounting है वो डेवलप्ड हुई और एक तरीके से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन गई फाइनेंशियल अकाउंटिंग के लिए। और अगर हम मैनेजमेंट अकाउंटिंग की बात कहें तो इनका जो डेवलपमेंट हुआ वो कब हुआ, mid twentieth century, twentieth century के बीच में हुआ था। क्यों हुआ था? बिकॉज उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए थी कि जिसकी वजह से वो डिसीजन को ले सके। तो मैनेजमेंट अकाउंटिंग का जो डेवलपमेंट है वो रिसेंट डेवलपमेंट है, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है उसकी डेवलपमेंट में, ठीक है। फिर नेक्स्ट है ऑब्जेक्टिव। अगर हम ये बात कहें ऑब्जेक्टिव की तो जो cost accounting है उसका जो प्राइमरी या हम कह सकते हैं जो पहला पहला जो ऑब्जेक्टिव होता है वो यही होता है कि जितनी भी ट्रांसैक्शंस हैं कॉस्ट के रिगार्डिंग, प्रोडक्ट की कॉस्ट है या फिर सर्विसेज की कॉस्ट है, उसके रिगार्डिंग उनको रिकॉर्ड करना और मेनली डिटरमाइन करना कि कितनी कॉस्ट आ रही है उस प्रोडक्ट की और सर्विसेज की। बट अगर मैनेजमेंट अकाउंटिंग की बात कहें तो इनका जो मेन फोकस होता है वो होता है प्रेजेंटेशन ऑफ कॉस्ट डाटा, कि कॉस्ट डाटा को प्रेजेंट किया जाए और उसकी इन्फॉर्मेशन को प्रेजेंट किया जाए इस मैनर में कि जो कि मैनेजमेंट को हेल्प करेगी एफिशिएंट डिसीजन मेकिंग में और उनको कंट्रोल करने में कॉस्ट को, ठीक है। नेक्स्ट है nature. Cost accounting is based primarily on past and present facts and figures relating to cost. ये जो है cost accounting की पास्ट और प्रेजेंट फैक्ट्स से रिलेटेड है, ठीक है, उनका नेचर इस तरह से है। लेकिन अगर मैनेजमेंट अकाउंटिंग की बात कहें तो वो फ्यूचर ओरिएंटेड जो है अकाउंटिंग है और साथ ही साथ वो पास्ट और प्रेजेंट कॉस्ट डाटा को भी अपने रेफरेंस में लेते हुए चलती है, ठीक है। इसका जो मेन डीलिंग होती है वो फ्यूचर प्रोजेक्शन से होती है। स्कोप, अब जो मैनेजमेंट अकाउंटिंग है वो सारे के सारे जो cost accounting के भी जो एरिया हैं उनका स्कोप वाइडर है मैनेजमेंट अकाउंटिंग का, वो cost accounting के एरिया को भी अपने अंदर कवर करती है। जो स्कोप है cost accounting का वो लिमिटेड है, कहाँ तक, सिर्फ कॉस्ट को रिकॉर्ड करना और उसको डिटरमाइन करने का। लेकिन अगर मैनेजमेंट अकाउंटिंग का स्कोप देखें तो वो अदर अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन को भी कवर करती है, साथ ही साथ जो नॉन मॉनेटरी फैक्ट्स हैं उनको भी वो कवर करती है। फिर है यूटिलिटी। अब यहाँ पर इसकी इंपॉर्टेंस कहाँ है, ये दोनों ही अकाउंटिंग सिस्टम जो है यूज़फुल हैं। अगर हम जो cost accounting की बात कहें तो ये एक्सटर्नल पार्टीज़ और इंटरनल मैनेजमेंट दोनों के लिए यूज़फुल है, लेकिन अगर मैनेजमेंट अकाउंटिंग की इंफॉर्मेशन की बात कहें तो ये सिर्फ और सिर्फ मैनेजमेंट तक के लिए ही यूज़फुल है, यहाँ पर कोई एक्सटर्नल पार्टीज़ का कोई मैटर नहीं करता। नेक्स्ट है principles, procedures and performance. Cost accounting जो है फॉलो करता है definite principles, procedures and format. उसमें एक सर्टेन प्रिंसिपल होता है और जो फॉर्मेट है, परफॉर्मेंस है वो होता है। कॉस्ट शीट एक पूरी उनकी फॉर्मेट में ही बनती है, ठीक है। आगे चैप्टर आएगा कॉस्ट शीट का भी। अब जो है अगर हम मैनेजमेंट अकाउंटिंग की बात कहें तो उनके लिए कोई भी सेट परफॉर्मेंस नहीं है, कोई प्रिंसिपल नहीं है रिपोर्टिंग करने के लिए, ठीक है। फिर the principles and procedures of presentation of fact in management accounting differ from time to time and from concern to concern. जो उसकी प्रिंसिपल्स हैं या जो उनके प्रोसीजर्स हैं मैनेजमेंट अकाउंटिंग के, वो टाइम टू टाइम चेंज हो सकते हैं, डिफरेंट हो सकते हैं, या फिर जो कंसर्न या टू कंसर्न चेंज है या कंसर्न टू कंसर्न डिफरेंट है, ठीक है, तो वो उनके नेचर वगैरह पर डिपेंड करता है कि किस तरह की ऑर्गेनाइजेशन है। सो, आज यहाँ पर हमारा जो cost accounting का फर्स्ट चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे नेक्स्ट चैप्टर। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.